नीलाक्षी अपने माँ बाप की इकलौती संतान थी। पैसा नहीं था पर उसको बेहद प्यार से पाला था। नीलाक्षी को घर में सब नीला कहते थे। उसका ये नाम उसकी आंखों की वजह से पड़ा। उसकी आंखें आसमान की तरह नीली थी। लोग कहते थे कि इसके लिए कोई राजकुमार ही ढूंढना होगा शादी के लिए, इतनी वो सुंदर थी। नीला के पिता का नाम अशोक था और माँ का नाम रत्ना। मजदूरी के काम के साथ वो गांव में मुर्गियां बेचा करते था। जो भी उससे मिलता उससे वो गुजारा बसर करता। अशोक बहुत मेहनती था पर उसके गांव में और कुछ करने लायक नहीं था, इसलिए वो शहर जाकर मुर्गियों की दुकान लगाना चाहता था। वो नीला को सारे सुख देना चाहता था जो उसको कभी नसीब नहीं हुए। एक साल बेहद अकाल पड़ा। घर के लिए चलाने के लिए अशोक के ऊपर कर्जा हो गया। उसको चुकाने के लिए उसको अपना घर बेचना पड़ा। अब उसके पास गांव में कुछ बचा नहीं था। वो कहते हैं ना, मरता क्या ना करता। उसके पास कोई चारा नहीं था शहर जाने के सिवा। कुछ मजदूरी के पैसा जोड़ रखा था अशोक ने नीला के लिए। उसी को दाव पे लगा के शहर की तरफ चल दिया अपनी बीवी और नीला के साथ। नीला उस समय कुछ आठ नौ साल की होगी। उसके पिता की हालत समझती थी। अपने पिता को बेबस और लाचार देख माँ से लिपट कर रोती। वहाँ पहुंचकर अशोक ने एक छोटा सा कमरा किराए से लिया। साथ में दुकान लगाने के लिए जुगाड़ के लिए वो दिन रात जो मिले वो काम करता। एक दिन काम आते काम से आते वक्त मुर्गियों की एक दुकान दिखी। उसने अपने कदम उसी तरफ मोड़ लिए। वहाँ पहुँच के काम के बारे में पूछा तो वहाँ काम भी मिल गया। अशोक यही तो चाहता था। पगार कम थी पर उसको वहाँ बहुत कुछ सीखने को मिलता, इसलिए वह काम पे लग गया। अशोक ने उसकी बीबी और नीला से घर पहुंचकर खुशखबरी दी। उसकी बीबी रत्ना से कहा, आपको भी यही चाहिए था सो मिल गया। कुछ समय जोड़ लेंगे, उसके बाद अपनी खुद की दुकान लगाएंगे। घर में खुशी का माहौल था। कुछ दिन बीत जाने के बाद अशोक ने अपनी दुकान बना ली। उसका पुराना मालिक बहुत अच्छा इंसान था। उसी ने उसको दुकान लगाने में मदद की। अशोक और उसके घर के वाले काफ़ी खुश थे। नीला भी अब शहर से स्कूल में दाखिला ले चुकी थी। नीला स्कूल ख़त्म होने के बाद अपने पिता को दुकान में मदद भी करती। वो बेहद दुकान से काम अब खुद करती, जैसे मुर्गियों का वजन करना, पैसा लेना और उसको काटने में कभी मदद भी करती। अशोक को यह पसंद नहीं था कि नीला ये सब काम करे। वो उसका घर जाने को कहता पर नीला अपने पति को मदद करने से नहीं चुकती। अब वो तक सब कुछ अच्छा चल रहा था।